वक्त के साथ बिहार की राजनीतिक परिस्थिति भी बदल गई है। एक समय था जब चुनावी मैदान में नीतीश कुमार का मुकाबला उनके ही समकक्ष लालू प्रसाद यादव और रामविलास पासवान से हुआ करता था। लेकिन अब आरजेडी और लोजपा की बागडोर युवा के हाथों में आ गई है। नीतीश कुमार को अब तेजस्वी यादव और चिराग पासवान से सीधी लड़ाई करनी है। पिछले विधानसभा चुनाव में तेजस्वी ने अकेले अपनी छाप भी छोड़ी है, लेकिन अब चिराग भी महागठबंधन में आ सकते हैं। तो 70 साल के नीतीश कुमार को चुनावी अखाड़े में युवा चुनौती से भिड़ना होगा। बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार की जदयू तीसरे नंबर की पार्टी बनकर रह गई। विधानसभा चुनाव के परिणाम को देखा जाए तो चिराग पासवान के चलते नीतीश कुमार को भारी नुकसान हुआ। इस पूरे खेल में सबसे बड़ा फायदा राष्ट्रीय जनता दल को हुआ। अब राजद चिराग पासवान को महागठबंधन में लाने की कोशिश में है। इसी बीच अगले कुछ दिनों में बिहार की दो विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव होने हैं। दोनों सीटें जदयू के विधायकों के निधन से खाली हुई है। ऐसे में चिराग एक बार फिर से नीतीश की टेंशन बढ़ाने वाले हैं। बता दें कि मुंगेर जिले के तारापुर विधानसभा सीट जदयू नेता मेवालाल चौधरी के निधन से खाली हुई है, जबकि दरभंगा जिले की कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीट जदयू नेता शशि भूषण हजारी के निधन से खाली हुई। विधानसभा चुनाव में काफी कम सीटें मिलने से जदयू पहले ही बिहार में तीसरे नंबर की पार्टी है। दो विधायकों के निधन से जदयू को एक बड़ा झटका लगा है। इन दोनों सीटों के लिए अगले छह महीने में उपचुनाव होगा। विधानसभा चुनाव में जदयू के खराब नतीजों के लिए चिराग पासवान को ही जिम्मेदार माना गया था। अब चिराग पासवान और तेजस्वी यादव की नजदीकी खासतौर पर नीतीश कुमार की टेंशन बढ़ाने वाली है। टेंशन इसीलिए कि विधानसभा चुनाव के बाद से ही नीतीश कुमार लगातार अपना कुनबा मजबूत करने में लगे हैं। इसके लिए उन्होंने सबसे पहले बसपा के एकमात्र विधायक को जदयू में शामिल करवाया। वहीं लोजपा संसदीय दल में टूट के लिए भी नीतीश कुमार को ही जिम्मेदार माना जा रहा है। लेकिन विधानसभा की गणित देखें तो महागठबंधन और एनडीए के बीच अंतर नहीं है।
तो ऐसे में चिराग पासवान और तेजस्वी यादव के बीच बढ़ती नज़दीकी से बिहार में एक नई राजनीति की शुरुआत की संभावना जताई जा रही है। अब कयास लगाए जा रहे हैं कि यदि चिराग और तेजस्वी साथ आ जाते हैं तो विधानसभा की दो सीटों के लिए होने वाले उपचुनाव में नीतीश को एक बार फिर से बड़ा झटका लग सकता है।